सो हेलो दोस्तो क्या हाल चाल तो कुछी दिन पहले हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था लोफी म्यूजिक चैनल है उस पे कॉपी राइट क्लेम आता है तो मोनेटाइज होगा की नहीं तो आज किस वीडियो में मैं आप सबी लोगों से लोफी म्यूजिक यूटिब चैनल के बारे में बात करने वाला हूँ बिसिकली लोफी म्यूजिक के बारे में तो आप सबी लोगों पाता ही होगा या फिर मान लीजी हम लोफी म्यूजिक को बनाकर अपलोड करते हैं और हमारी YouTube वीडियो पर copyright claim आ जाता है तो उस case में हमारा YouTube चैनल monetize होगा या नहीं होगा या फिर हमारी वीडियो मोनेटाइज होगी या नहीं होगी आज इस वीडियो पर जो है इसी बारे में बात करने वाला हूँ तो उस तो वीडियो को लास ते जुर देखेगा बहुत यह तकाम की होने वाली है और अभी देख आपने इस वीडियो को लाइक नहीं है तो या जल दिस लाइक कर दीजे आजाएटे साथ ही चैनल को सब्क्राइब नहीं क्यास सब्क्राइब कर दीजे तो चलिए दूस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर देखिए दूस्तो सबसे पहले अगर हम थोड़ा सा बात करें low-fi music videos के बारे में या फिर low-fi music के बारे में तो I am sure आपने से काफी सारे लोगों ने इस तरह के music अक्सर ही सुने ही होंगे अब क्योंकि यहाँ पर जो low-fi music होते हैं वो अपने original music से काफी अलग होते हैं और यहाँ पर जो low-fi music होता है उसको बनाने का अपना ही एक प्रोसेस होता है और कहीं न कहीं इसमें creativity भी इस्तिमाल होती है क्योंकि अगर आप किसी भी एक normal song को अगर आप basic तरीके से low fee music बनाते हैं तो वो कभी भी आपकी audience को पसंद नहीं आएगा तो उसमें कहीं न कहीं आपको अपना थोड़ा सा hard work और अपनी थोड़ी सी creativity एड करनी ही पड़ेगी उसके बाद ही वो एक perfect low fee song बन पाएगा जिससे यदि आप किसी भी platform पर upload करते हैं या फिर share करते हैं तो वो लोगों को यहाँ पर पसंद आएगा अब क्योंकि यहाँ पर देखे दोस्तों जो low fee music होते हैं वो original content में ही कुछ modification करके तयार किये जाते हैं इसलिए काफी सारे लोगों को यहाँ पर यह लगता है कि अगर हम जो low fee music हैं उनको बना कर किसी भी YouTube channel पर upload करते हैं तो हम उसे यहाँ पर monetize कर सकते हैं या फिर काफी सारे लोगों के मन में इसे लेकर एक सवाल भी होता है कि क्या हम low fee music related YouTube channel बनाते हैं तो यह monetize होगा कि नहीं होगा और उसमें ही सबसे बड़ी समस्या आ जाती है copyright claim की उनके original honor या फिर creator के द्वारा जो भी song को बनाते हैं और अपना खुद का song YouTube पर upload करते हैं उनके पास एक content ID होती है जिसकी वज़े से यदि आप उस song को इस्तिमाल करते हैं भले ही आपने उसमें कुछ effect वगएरा add किया हो आपने उस song को modify वगएरा किया हो इसके बावजूद यदि आप उस song को इस्तिमाल करते हैं तो आपकी वीडियो पर copyright claim आ जाते हैं तो वहीं पर लोगों का ये भी सोचना होता है कि अगर हम Lofi Music के upload कर रहे हैं उसमें copyright claim आ गया तो उस case में हमारा YouTube channel monetize होगा या नहीं होगा तो सबसे पहले हम समझते हैं यदि आपकी YouTube channel पर copyright claim नहीं आता है और आपने अपने YouTube channel पर अपनी creativity और hard work के थुरू काफी सारे songs को जो है वो Lofi songs में convert किया है या फिर काफी सारे original songs को आपने Lofi song बना कर अपने YouTube channel पर upload किया है तो इस case में आपका YouTube channel monetize होगा या नहीं होगा तो देखे दोस्तों यदि आप अपने YouTube channel पर किसी भी दूसरे person का content upload करने की सोच रहे हैं तो यस आप ऐसा कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर YouTube की कुछ terms and condition होती है और basically दूसरों का content इस्तिमाल करके अपने YouTube channel को monetize करवाने की यहाँ पर एक ही तरीका है और वो है YouTube की fair use policy जिसमें YouTube किसी दूसरे person के content को reuse करके अपने YouTube channel पर upload करके उसे monetize करने के लिए allow करता है जो दोस्तों यहाँ पर जो songs होते हैं वो पूरी तरह से एक दूसरे person के होते हैं 100% originally और एक song को बनाने में एक creator की काफी ज़्यादा मेहनत होती है काफी ज़्यादा खर्चा आता है और उसकी बहुत ही long time की जो है वो उसमें investment होती है hard work होता है याथि आप किसी भी song को अपने YouTube channel पर upload करते हैं और आप अपने YouTube channel को monetize करनी की यहाँ पर सोच रहे हैं तो इसके बहुत ही rare chance है या फिर मैं आप सब लोगों से कहूं तो almost ना के बराबर chance है कि इस तरह का YouTube channel आप monetize करवा पाएं क्योंकि यहाँ पर अभी तक YouTube में इस तरह का कोई भी rule या फिर law exist नहीं करता है जिसके थुरू आप जो original music हैं उनमें कुछ effect वगएरा add करके या फिर उनको आपकी YouTube channel पर यहाँ पर copyright claim आये या नाये उससे कोई फरक नहीं पड़ता तो यहाँ पर दोस्तों जितने भी लोग इस तरह की YouTube channel बनाते हैं वो basically audience के लिए बनाते हैं और वो यहाँ पर जो non monetize तरीके होते हैं उनका इस्तिमाल करते हैं पैसे कमाने के लिए उस तो वीडियो कैसा लागा हमें जुरूबता है अच्छा लागा हो तो लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए समय तेरी नेक्स वीडियो है कि तेरी गुड़ बाई एंड टेक केर